मॉर्निंग क्लास थर्ड हम पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट इंग्लिश रीडर और आज हम स्टार्ट करेंगे लेसन नंबर फाइव और लेसन का नेम है a mighty elephant. Mighty means big and powerful यानी कि बहुत बड़ा और ताकतवर। कौन? एलिफेंट। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आपकी पोयम है once a mighty elephant got a mighty cold, he went to buy a handkerchief where handkerchief were sold. एक बार एक माइटी एलिफेंट यानी कि बहुत ही बिग और पावरफुल, बहुत बड़ा और शक्तिशाली, ताकतवर हाथी को क्या हो गया? कोल्ड हो गया, यानी कि बहुत ज़्यादा जुकाम हो गया। तो वो कहाँ पर गया? He went to buy a handkerchief. Handkerchief मतलब हैंकी यानी कि रुमाल। तो वो कहाँ गया? रुमाल लेने गया उस शॉप पर जहाँ की रुमाल बिकते हैं। A hanky for an elephant, he asked the sales girl. The sales girl was surprised. Sorry sir, but we don't have a handkerchief of that size. तो जब वो हैंकी लेने गया तो वहाँ पर जो सेल्स गर्ल थी, मतलब जो हैंकी बेच रही थी, उसने उस लड़की से कहा कि मुझे हैंकी चाहिए। तो वो सरप्राइज्ड हो गई कि हाथी के साइज़ का हैंकी, मतलब उसको तो बहुत बड़ा, क्योंकि हाथी भी बहुत बड़ा होता है, तो उसके लिए हैंकी भी क्या जो हम हमारे साइज़ के होते हैं वो थोड़ी चलेंगे, उसको तो बहुत बड़ा चाहिए। तो उसने कहा सॉरी कि हमारे पास आपके साइज़ का इतना बड़ा, इतना लार्ज हैंकी नहीं है। आछू स्नीज द एलिफेंट. तो आ, मतलब जब आप स्नीज करते हैं, स्नीज मतलब छींकना, तो यह साउंड आती है ना, तो उसने एलिफेंट ने एकदम से छींका और अपना बड़ा सा सिर, माइटी हेड हिलाया। फॉरगेट अबाउट द हैंकरचीफ, उसने कहा ठीक है हैंकरचीफ को भूल जाओ। Give me a sheet instead, तुम मुझे उसके बदले शीट दे दो, मतलब कि बहुत बड़ी बेड शीट जो बेड पे बिछाने का कवर होता है, क्योंकि वो तो उसके उसके साइज के लिए तो वही काम करेगा। ठीक है, तो ये आपकी पोयम थी एक एलिफेंट के बारे में जिसको क्या हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, वो हैंकी लेने जाता है, लेकिन सेल्स गर्ल कहती है मेरे पास आपके साइज़ का हैंकी नहीं है। तो कहता है ठीक है मुझे हैंकी की जगह क्या दे दो, एक शीट दे दो। ठीक है, अब क्लास आप इस पोएम को अपनी बुक में से एक बार फिर से रीड करेंगे, ठीक है, पढ़ेंगे और उसके बाद आप इसके वर्ड मीनिंग और ये एक्सरसाइज है एक राइमिंग वर्ड्स, ये आप अपनी नोटबुक में करेंगे। Okay class, good bye.